हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घर में सुरक्षित होंगे, है ना, और अपना ध्यान दे रहे होंगे और अपने घर वालों का ध्यान दे रहे होंगे और अच्छी रीति से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज हम लोग झारखंड इतिहास के अगले भाग में जाएंगे। उससे पहले अगले भाग में जाने से पहले हम हमने कल धार्मिक आंदोलन के बारे में कुछ पॉइंट्स को देखे थे। तो आज भी कुछ झारखंड के धार्मिक आंदोलन से रिलेटेड कुछ हम मुख्य टॉपिक्स हैं, कुछ कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन उसको देखेंगे, है ना। तो ज़्यादा देर नहीं करते हुए आपके सामने पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन कि डॉक्टर वीरोत्तम की किस रचना में झारखंड को गौतम बुद्ध का जन्म स्थल बताया है, है ना। झारखंड के झारखंड को गौतम बुद्ध का जन्मस्थल बताया है किसने? डॉक्टर वीरोत्तम ने। तो वही क्वेश्चन है कि किस रचना में, है ना। तो इसका आंसर होगा झारखंड इतिहास एवं संस्कृति। ये एक इतिहासकार हैं जिन्होंने अपने एक रचना लिखी है झारखंड इतिहास एवं संस्कृति। इस पुस्तक में उन्होंने झारखंड को गौतम बुद्ध का जन्म स्थल के रूप में बताया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, झारखंड के किस जिले में बौद्ध स्तूप पाया गया है? झारखंड के किस जिले में बौद्ध स्तूप पाया गया है, है ना। तो और इसका आंसर होगा करुआ ग्राम धनबाद, है ना। धनबाद जिले के करुआ ग्राम में बौद्ध स्तूप पाया गया है। और बौद्ध विहार आएगा अगर आप लोगों का क्वेश्चन में झारखंड के किस जिले में, तो इसका आंसर होगा खूंटी, ठीक है, खूंटी जिले, ठीक है। और अगर ग्राम पूछा जाएगा तो बेलवा दाग, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, बौद्ध स्तूप पूछा गया है तो करुआ ग्राम धनबाद, ठीक है। और बाव और बौद्ध विहार पूछा जाए तो क्या होगा? बेलवा दाग खूंटी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, इटखोरी चतरा के किस मंदिर के परिसर में महात्मा बुद्ध की प्रतिमा पाई गई है, है ना। तो ये इटखोरी है जो बहुत ही ऐतिहासिक जगह है। पुरातत्व के क्षेत्र में देखा जाए, इतिहास के क्षेत्र में देखा जाए तो इटखोरी जो है बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है झारखंड के इतिहास के लिए। तो यही चीज़ यहाँ पूछा गया था किस मंदिर परिसर में, है ना, किस मंदिर परिसर में बौद्ध महात्मा बुद्ध की प्रतिमा मिली है, तो इटखोरी के भद्रकाली मंदिर में, ठीक है, इटखोरी के भद्रकाली मंदिर में। इस मंदिर परिसर से हम लोगों को चार, है ना, चार मूर्तियां प्राप्त हुई है।
चार मूर्तियाँ। तो ये हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है कि हमारे झारखंड में भी बौद्ध धर्म को लेके बहुत ही पुरातात्विक दृष्टिकोण से हमें बहुत कुछ प्राप्त हुए हैं, ठीक है, बहुत मूर्तियाँ प्राप्त हुई है। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, प्राचीन काल में झारखंड में जैन सभ्यता केंद्र था। प्राचीन काल में झारखंड, मतलब यहाँ क्वेश्चन थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, क्वेश्चन होगा प्राचीन काल में झारखंड का कौन सा क्षेत्र है ना, कौन सा क्षेत्र जैन सभ्यता का केंद्र था, ठीक है, तो इसका आंसर होगा मानभूम, है ना। तो इसको प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? मानभूम, और ये आज के वर्तमान में इसे धनबाद कहते हैं, ठीक है, धनबाद, धनबाद कहते हैं। आजकल इसे धनबाद और प्राचीन काल में इसे मानभूम कहते थे, जो जैन सभ्यता का बहुत ही महत्वपूर्ण क्या था, केंद्र था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, झारखंड में जैन धर्म के प्रभाव का वर्णन किस साहित्य में मिलता है, है ना। झारखंड में जैन प्रभाव का, जैन धर्म का जो प्रभाव था उसे, उसका वर्णन किस साहित्य में मिलता है? तो ये होगा अर्थशास्त्र। और ये अर्थशास्त्र किसने लिखा था? कौटिल्या ने, है ना। कौटिल्या के द्वारा यह अर्थशास्त्र रचना किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आ, कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट जो कल छूट गया था धार्मिक आंदोलन पे, तो ये यहाँ पे तो पाँच पॉइंट को मैं आप लोगों के समक्ष रखा हूँ और कल मैं आठ पॉइंट रखा था। तो इन पॉइंट्स को आप लोग ज़रूर ध्यान से देखिए, याद करिए, है ना। और आज का अगला पॉइंट होगा मौर्य साम्राज्य, ठीक है। आज हम अगला टॉपिक कुछ देखेंगे, ये है मौर्य साम्राज्य। तो मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि झारखंड में मौर्य साम्राज्य के किस शासक का शासन शामिल था झारखंड में, ठीक है। झारखंड में किस शासक का साम्राज्य शामिल था, वो होगा चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य का यहाँ शासन था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, अशोक के तेरहवें शिलालेख में झारखंड क्षेत्र किस नाम से उल्लेख किया गया है? तेरहवा जो शिलालेख था आ, उसमें अशोक द्वारा जो लिखा गया था, मतलब वो एक पत्थर पे उत्कीर्ण था, उसका लेख था, उसके संदेश था, जो पहले राजाओं के द्वारा अपने संदेश को, अपने आज्ञाओं को जनता के पास पहुंचाने के लिए इन शिलालेखों का प्रयोग करते थे। तो उन्हीं में से अशोक का जो तेरहवां शिलालेख था उसमें झारखंड को किस क्षेत्र में दिखाया गया है? तो इसका आंसर होगा आटविक, ठीक है, आटविक क्षेत्र, ठीक है। और इस क्षेत्र के अंतर में वो झारखंड के अलावे उड़ीसा, और छत्तीसगढ़, है ना, सीजी छत्तीसगढ़ भी शामिल थे। तो ये तीन रा-, तीन जो राज्य हैं जो अभी अलग हैं, वो प्राचीन काल में अशोक के समय में वो झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ ये आटविक क्षेत्र कहलाते थे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर आठ, कौटिल्य ने अपने रचना अर्थशास्त्र में झारखंड प्रदेश को किस शब्द का प्रयोग किया है? झारखंड प्रदेश के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो वो होगा कुकुर देश, ठीक है, कुकुर देश। अगर या फिर ऑप्शन में अगर आता है ये क्वेश्चन तो ये कुकुर करके भी आ सकता है या कुकुर देश करके भी आ सकता है, ठीक है, तो ये ध्यान दीजिएगा। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कौटिल्य ने अपने रचना अर्थशास्त्र में मगध और मौर्य साम्राज्य तथा दक्षिण भारत का व्यापारिक केंद्र किस प्रदेश से होकर गुजरता था? मगध साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य और जो दक्षिण भारत का जो व्यापारिक मार्ग है, माने व्यापार करने का जो रास्ता था, वो किस राज्य से होकर गुजरता था? तो इसका आंसर क्या होगा? झारखंड, ठीक है, झारखंड प्रदेश से ये व्यापारिक मार्ग गुजरता था, ठीक है। और अगला क्वेश्चन, ये आखिरी क्वेश्चन होगा, रांची के किस काल में, रांची से किस काल के सिक्के प्राप्त हुए हैं? तो इसका आंसर होगा कुषाण काल का, ठीक है, कुषाण काल का हम लोगों को सिक्का रांची से मिला है। और साथ ही साथ हजारीबाग के सीतागढ़ पहाड़ है, वहाँ से भी हमें कुषाण कालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आज का ये क्वेश्चन जो था मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन था, मौर्य काल से रिलेटेड, तो कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को मैं आप लोगों के समक्ष कल और लाने का प्रयास करूंगा, है ना, वरना कल अगले हम स्थानीय राजवंशों के बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो आप लोग बने रहिए JK STUDY के साथ और अच्छी रीति से पढ़ाई कीजिए, अपना ध्यान दीजिए और पढ़ाई कीजिए अपने तरीके से, अपने अच्छी तरह से पढ़ाई कीजिए, है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ध्यान रखिए, बहुत बहुत धन्यवाद।